हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं शनिवार से रोडवेस के हाला त्विकट बने हुए है अनुबंदित के लंबे रूट की बसों का संचालन इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि इस समस्या को लेकर पिछले मा भी विरोजफरु बसों का संचालन बंद कर दिया था लेकिन बाद में मामला शांत हो गया इस बार फिर से ऐसा हुआ और बसों का संचालन नहीं हो सका एक तरफ जालोर रोडवेज प्रबंदन को तो दूसरी तरफ यात्रियों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है एक दिन में तीन लाक रुपे की आय प्रभावित रोडवेज ने वैकल्पिक व्यवस्ता के रूप में कुछ रूट पर निगम की बसो का संचालन किया लेकिन उसके बाद भी लंबे रुट जिसमें मुख्य रुप से जालोर बिकानेर, बीनमाल जुन-जुन, बालोतरा वापी, जालोर सूरत बसो का संचालन नहीं हुआ रोडवेज जालोर डेपो को एक दिन में लगबख धाई से तीन लाक रुपे का नुकसान उठाना पड़ रहा है वही अनुबंदित बसो के चालक परिचालकों ने जालोर के केंद्रिय बस्टेंड पर अपना धरना जारी कर दिया है उनका कहना है कि जब तक हमारा बकाया वेतन और मरम्मत के बिल का भुकता नहीं किया जाता है तब तक बसो का चक्का जाम रहेगा जो मुनीम रखा है वो भी उसका भी पुरा दिवा जो भी डालेवे चीजे हैं बिलकुल कुछ भी नहीं मिल रहा है और अरताल जारी है और अरताल जारी रहेगी करीबन तीन चार महिनों से बाकी पड़े हैं सर्दार जी से हम बात करते हैं फोन पर फोन नहीं उठाते हैं कभी भी जब एक्सित होजाए कोई रिस्त में हादश्या हो जे और होजे तो कोई हमारा सुनने माला नहीं है करीबन चार महिनों वह वेतन पड़े है नेने के सरदार जी को ने सर्दार के माले के मालिक हुं तो जानते है प्रधिप सरदार है परधिप है उनको जानते हैं जालर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट